Hello and Jai Hind student. Welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, and this channel is exclusive for ICSE students. हाँ, क्लास 9 के मेरे राइजिंग स्टार जो अब बन गए हैं सुपरस्टार, अब बारी है उनको अपने बोर्ड्स की तैयारी करने की। मैंने कहा है कि अब आपके बोर्ड्स 24, हाँ 2024 की आपको तैयारी करनी है। और आइए मिलकर करते हैं एकदम बेसिक लेवल से लेकर के यस टॉपेस्ट लेवल तक। तो आज की टॉपिक है हमारा force. आम जिंदगी में आप कई बार इस शब्द को यूज कर रहे हैं, आप बल कह सकते हो, ताकत कह सकते हो आम भाषा में, बट फिजिक्स में इससे काफी अंतर है। तो अगर आप इन दोनों को देखें तो आपको दिखाई देगा कि एक तरफ जो धक्का मार रहा है, एरो समझिए, तो ये है पुश, किसी को ढकेलना। हाँ, दरवाजों पे लिखा मिलता है कई बार, पुश करिए, तो कई बार गलती से हम लोग अपनी तरफ खींच लेते हैं। पुश मतलब याद रखोगे ढकेलना, तो ये है पुश। जबकि इसको देखिए, इस वाली इमेज को देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये अपनी तरफ खींच रहा है। इसको देखिए, ये रस्सी से अपनी तरफ ये खींच रहा है, तो इसे कहते हैं पुल। पुल मतलब अब समझ गए, कई बार आप शोरूम्स के गेट में जाते हैं और वहां पुल या पुश लिखा होता है, आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो पुश करना किसी को ढकेलना होता है और पुल करना अपनी तरफ खींचना है। तो ये पुल पुश इज क्या, is are two opposite forces. ये दोनों फोर्सेस अपोजिट फोर्सेस हैं, मतलब ये force हैं। तो force है क्या? तो force वो कॉज है, वो कारण है जिसकी वजह से बॉडी या तो रेस्ट में आ सकती है या रेस्ट की बॉडी मूवमेंट में भी आ सकती है। किसी को आप धक्का मार दीजिए तो अगर वो खड़ा है वो तो वो चल पड़ेगा, अगर वो साइकिल पे बैठा है तो उसका साइकिल आगे चली जाएगी। तो बॉडी इन मोशन से रेस्ट में लाना, रेस्ट से मोशन में ले जाना, इवन शेप और इवन साइज चेंज करना। टूथपेस्ट को आपने दबाया तो टूथपेस्ट से पेस्ट बाहर निकल आई, शेप चेंज हो गया। ठीक है, तो शेप चेंज करता है, ये सारा काम करता है force. force का ऐसा यूनिट क्या है? न्यूटन। क्लियर है? आइए थोड़ा सा force के और आगे बढ़े। force के आगे क्या? force के आगे है टाइप ऑफ force में पढ़ना है हम लोग को। हाँ, हम लोग ये जानेंगे कि अगर force किसी बॉडी पे लगा रहे हैं तो वो बॉडी अगर स्ट्रेट लाइन में मूव कर जाती है तो उसे क्या कहेंगे? तब हम उसे कहेंगे translational या लीनियर फोर्स। ऐसा फोर्स जिस रिजिड बॉडी पर लगाया गया है। हाँ, एक आम एग्जांपल ले सकते हैं कि आपने एक कैरम बोर्ड में, हाँ आपने कैरम बोर्ड खेला है, स्ट्राइकर से क्या कर दिया, हाँ स्ट्राइकर से मार दिया तेजी से, और स्ट्राइकर अगले किसी कॉइन को जाता है, तेज से टोकर मारता है, और हम कहते हैं लीनियर मोशन। और आम भाषा में कहूँ तो आपने किसी को पुश कर दिया है और वो थोड़ा सा आगे चला गया है आपके पुश करने से, क्या हो गया? लीनियर मोशन। तो एक बॉल है जिसको क्या कर दिया है आपने, ग्राउंड पे अपने फ्लोर पे किक मार दिया है, हाँ आपने बॉल को किक मार दिया है, हो गया लीनियर मोशन। तो लीनियर मोशन एक स्ट्रेट लाइन मोशन है, बस आप ऐसे पहचान लीजिए। और दूसरा, अगर कोई बॉडी हो जो रिजिड बॉडी हो पर किसी पॉइंट पर उसको क्या कर दिया गया हो, पाइवट कर दिया हो। लेट्स से ये जो स्टाइलस है मेरे हाथ में, इस पॉइंट पे पाइवट कर दिया गया। पाइवट मतलब होता है यहाँ से वो हाँ एबल टू मूव है पर ये पॉइंट मूव नहीं करेगा। एक पर्टिकुलर पॉइंट पे बॉडी वहाँ से एबल टू मूव है। तो अब ये पेन रोटेट तो कर पा रही है अगर हम फोर्स लगा रहे हैं इस पे, देखिए अपवर्ड फोर्स लगा रहे हैं या डाउनवर्ड फोर्स लगा रहे हैं। तो ऐसी ही बॉडी होती है जो रोटेशनल फोर्स पैदा करती है, जिनमें हम फोर्स लगाएँ और बॉडी क्या हो, कीवर्ड क्या है, पाइवटेड, ठीक है। और एग्जांपल दूँ, जैसे force on the handle of the door, आपके दरवाजे का जो हैंडल है, हाँ ऐसा वाला नॉब होगा जिसमें आप ऐसे टर्न करते हैं तो दरवाजा खुल जाता है, और ये वन जब आप लूज छोड़ देते हैं तो वापस दरवाजा बंद हो जाता है। या नॉर्मली आपके विंडोज को या डोर्स को आप खींचते हैं, पुल और पुश करते हैं, तो वो भी एक पॉइंट पर पाइवेटेड होता है आपका दरवाजा। ध्यान दिया था आपने ना। या turning of a wheel, wheel एक एक्सिल पर टर्न कर रहा होता है ना, एक धुरी पर टर्न कर रहा होता है सेंटर पॉइंट पर, हो गया रोटेशनल फोर्स। तो अगर कोई बॉडी मूव कर रही है जिसे हम कहते हैं moment of force, turning effect, या तीसरा नाम टॉर्क, हाँ torque, turning effect, moment of force क्या है? तो अगर कोई बॉडी मूव कर रही है, किसी एक्सिस पे मूव कर रही है, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मूव कर रही है, तो वो क्या कर रही है, moment of force कर रही है। चलिए आइए समझते हैं एक एग्जांपल से। एक इमेज देखिए आपके पास स्क्रीन पर है, आपको समझाते हैं कि moment of force कहाँ अप्लाई हो रहा है। तो ये वो पॉइंट है, ये एक, एक, एक बॉडी है, ध्यान दीजिए, ये, ये जो दिख रही है ये एक इमेजिनरी बॉडी है, लेट्स से रूलर है ये। इस पॉइंट पर इसको क्या कर दिया गया है, पाइवट कर दिया गया है। इसका मतलब है यहाँ यहां से वो फ्री टू रोटेट हो सकती है। तो जैसे ही हम फोर्स इस पर डाउनवर्ड लगा रहे हैं, देखिए ये जो रूलर है नीचे की तरफ आ जाएगा। क्या कहते हैं, ये रूलर क्या हो जाएगा, अब नीचे की तरफ आ जाएगा, यहां से यहां आ जाएगा, आ जाएगा। तो इस फोर्स को जो यहां पे हम अप्लाई कर रहे हैं और इस डिस्टेंस को, इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस को के प्रोडक्ट को कहते हैं moment of force. ये फॉर्मूला भी है और डेफिनेशन भी है। आइए देखें, डेफिनेशन समझते हैं। तो moment of force, जिसको हम टॉर्क कह रहे हैं बार बार, is equal to product of, product मतलब मल्टीप्लीकेशन ऑफ फोर्स, फोर्स को जो अभी आपने देखा था, फोर्स को लगाना और किस पे लगाना, perpendicular distance in the line of action of force. Keyword याद कर लीजिए, डिस्टेंस कैसा होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, तो ही माना जाएगा। आइए एक एग्जांपल से समझाऊं कि क्या होता है perpendicular distance in the line of action of force. इस डायग्राम को आप देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। जरा इस डायग्राम को देखिए तो आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। हां, मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि अगर कोई बॉडी, ये रही एक बॉडी, ठीक है, और वो पाइवटेड है एक पॉइंट पर, लेट्स अज्यूम करते हैं इस पॉइंट पर, ओ पॉइंट पर वो पाइवटेड है, मतलब यहां पर उसको पाइवट कर दिया गया, यहां से वो रोटेट कर सकती है, यहां से वो मूव कर सकती है बॉडी, ठीक है। हमने फोर्स लगाया यहां पर, देखा ये जो पॉइंट जहां हम फोर्स लगा रहे हैं, लेट्स अज्यूम करते हैं वो ए नाम का पॉइंट। पॉइंट ए पे हम फोर्स लगा रहे हैं अपवर्ड, देख लीजिए। तो जैसे हम ऐसे फोर्स लगाएंगे तो बॉडी क्या करेगी, ऐसे घड़ी का उल्टा मूव करेगी। मैंने नीचे से फोर्स लगाया है तो बॉडी घड़ी का उल्टा मूव करेगी। हम इसे कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज। क्या बोलते हैं, एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट। घड़ी से उल्टा जा रहा है, देख लीजिए ध्यान से, याद रखिएगा जो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट मोमेंट होता है वो पॉजिटिव होता है। अब आप पूछेंगे सर इसमें moment of force है कहां, आइए देखते हैं। फोर्स तो मिल गया, फोर्स तो दिख गया जहां पे मिल रहा है आपको, पर ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहां है, आइए इसको समझते हैं। तो ये बॉडी जहां हम फोर्स अप्लाई कर रहे थे वो तो पॉइंट ए था, देखिए पॉइंट ए और इसके बाद ये रहा एक पॉइंट ओ से बी तक। अगर आप ध्यान से देखेंगे ओ से बी एक परपेंडिकुलर बन रहा है, ठीक है। सो आपको क्या लेना है, इस ओबी को, ये हमारा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा।
परपेंडिकुलर डिस्टेंस में ए बी नहीं लेंगे, ओ बी लेंगे। सो अब फॉर्मूला क्या बन गया? moment of force या torque is equal to force into perpendicular distance. अब सिंबल के रूप में यहां पर फोर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे विथ डिस्टेंस। कौन सा लेना है आपको? ओ बी। ध्यान दीजिएगा, ओ ए बी नहीं लेंगे आप, ठीक है। ये तो line of action of force है। क्या इसका नाम है? लाइन, इसका नाम है line of action of force. तो आपको इसको नहीं लेना है, आपको लेना है इसको, डिस्टेंस को लेना है, ये distance, this distance you have to take. Clear है? चलो वेरी क्लियर होना चाहिए। आइए आगे बढ़ जाते हैं और आपको अब आगे ले चलते हैं। टॉर्क तो समझ में आ गया कहां कहां टॉर्क अप्लाई हो रहा है। आइए, और टॉर्क किस पे डिपेंड करता है? तो फॉर्मूले से पता चल गया टॉर्क दो चीज पे डिपेंड करता होगा, एक फोर्स पे डिपेंड करता है, दूसरा परपेंडिकुलर डिस्टेंस। बोलेंगे सर रियल लाइफ में कहां यूज हो रहा है सर? हाँ, आपके घर में यूज हो रहा है, तुम डेली यूज कर रहे हो। एग्जाम्पल दूं, आपने देखा है कभी कि आपके दरवाजे, हाँ आपके जो घर में जो दरवाजे लगे हैं उसमें हैंडल कहां लगे हुए हैं? नहीं ध्यान दिया? चलो मैं दिखाता हूं आपके दरवाजों का हैंडल कहां लगा हुआ है। मेरे एग्जाम्पल में देखो, ये है आपके घर के दरवाजे, ठीक है, ये है आपके घर के डोर्स। यहां पर एक पॉइंट पर वो हिंज लगा होता है। क्या वर्ड होता है? हिंज। हिंज, हाँ भाई, जहां पे दीवार पे वो फिट हो जाते हैं भाई, उसको हिंज कहते हैं। तो ये ये इसका क्या है? पाइवटेड है। ये क्या है? ये pivot, P I V O T, यहां पे वो फिक्स है। पर आपने बताया कि हैंडल कहां होता है आपके दरवाजों का? आपके दरवाजों का हैंडल यहां पर होता है। तो ये जो डिस्टेंस है यही है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं पी डिस्टेंस। देखा, फोर्स आप यहां लगाते हो, आप ऐसे दरवाजे को लगाते हो, खींचते हो या बंद करते हो, ठीक है। पुल पुश, पुल और पुश क्या है? फोर्स है। जब आपको खोलना होता है आप पुश करते हो, जब बंद करना होता है अपनी तरफ खींच लेते हो। हो गया। तो आपने यहां लगाया, कहां? इस पॉइंट पर लगाया आपने force. Force of distance आपकी लाइफ में हर जगह यूज हो रहा है, डेली लाइफ में यूज हो रहा है। देखिएगा और भी एग्जांपल्स हैं जो आपके डेली लाइफ में यूज हो रहे हैं। क्या आप मुझे दे सकते हैं एग्जांपल जो आप यूज कर रहे हैं? हाँ, आपके घर में, आपके आसपास है जहां टॉर्क हो रहा है, जहां moment of force हो रहा है। मुझे एक एग्जांपल देके बताइएगा। चलिए, जब तक मैं आपको रीजन दूं किस पे डिपेंड करता है, तो डिपेंड करता है फोर्स पे, दूसरा डिपेंड करता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। अब इसका यूनिट क्या है? तो इसका यूनिट है न्यूटन मीटर। सर कैसे आया यूनिट न्यूटन मीटर? तो आइए देखें न्यूटन मीटर कैसे यूनिट इसका आ गया।
देखिए अभी आपने देखा कि torque that is moment of force is equal to force into perpendicular distance. Symbol के रूप में हम लगा देते हैं एफ इंटू आर। आप एस भी लिख सकते हैं, डिस्टेंस का सिंबल तो आप एस यूज करते हैं, अलाउड है। तो यहां पर फोर्स का एसआई यूनिट क्या है? न्यूटन। और डिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या है? मीटर। तो आंसर किसमें आएगा? न्यूटन मीटर। क्लियर है? अब इसको आप न्यूटन मीटर ही लिख सकते हैं, इसको जूल जे ओ यू एल ई नहीं लिख सकते। सर हाँ, फोर्स इनटू डिस्टेंस, क्योंकि टॉर्क एक वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर। सर ये वेक्टर क्या होता है? एक ऐसी वैल्यू जिसमें मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, तो उसमें दोनों ही होता है। That is why it is newton metre. जबकि वर्क में भी न्यूटन मीटर होता है, पर वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, वहां हम J O U L E joule लिख सकते हैं। चलो ऐसा यूनिट आपने देख लिया न्यूटन मीटर, तो इसका सीजीएस यूनिट क्या है? न्यूटन के लिए डाइन और मीटर के लिए सेंटीमीटर, सो डाइन सेंटीमीटर। क्या रिलेशन है दोनों में, आइए देखें। तो वन न्यूटन मीटर किसके बराबर है? Ten to the power seven dyne centimetre. वो सर कैसे आया, आइए देख लेते हैं। क्योंकि वन न्यूटन जो है वो ten to the power five dyne के इक्वल है। याद रखेंगे ये एसआई यूनिट ऑफ फोर्स और ये सीजीएस यूनिट। अब इसको क्या करना है, वन न्यूटन इंटू वन मीटर। अब क्योंकि वन मीटर जो है वो ten to the power two centimetre के बराबर है, तो टेन टू द पावर फाइव और two, this gives you ten to the power seven dyne centimetre. समझ में आया ये कहां से आया ten to the power seven dyne centimetre? चलो, और अगर किलोग्राम फोर्स में कहीं मेजर कर लिया गया हो तो मतलब इसको न्यूटन न लिया गया हो, किलोग्राम फोर्स में लिया गया हो, जिसे हम ग्रेविटेशनल यूनिट ऑफ फोर्स कहते हैं। क्या? ग्रेविटेशनल यूनिट ऑफ फोर्स। तो फॉर्मूला हो जाएगा, तो वैल्यू हो जाएगी 9.8 न्यूटन मीटर। सिमिलरली ग्राम फोर्स में होगा तो 980, क्या 980 डाइन सेंटीमीटर लिखेंगे, 980 dyne centimetre. I am very sure कि आप क्लियर हैं। चलो हाँ, वहां पे मिसप्रिंटिंग था, मैंने करेक्ट कर दिया उसको। आगे आ जाइए। तो हमेशा जब आप क्लॉकवाइज मोमेंट की बात करते हैं, इसका मतलब है जब रोटेशन होगा तो बॉडी या तो क्लॉकवाइज घूमेगी, जैसे घड़ी घूमती है आपकी चलती है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो ये क्लॉकवाइज चल रही है, तो जब घड़ी चल रही है जिस तरह से उसकी वैल्यू हमेशा नेगेटिव होगी, और घड़ी के उल्टा चलेंगे तो उल्टा चलेंगे तो पॉजिटिव। आइए कुछ रियल लाइफ एग्जांपल दें आपके मेरे लाइफ में कहां कहां moment of force इस्तेमाल हो रहा है। तो जब आप डोर को शट या ओपन कर रहे हैं, मैंने पहले ही बताया था, पुल या पुश कर रहे हो तो लग रहा है आपका moment of force. अगर आपके घर में या गांव में आपने देखा होगा, हाँ आटा चक्की होती है गांव में, हाथ से चलने वाली आटा चक्की, हाँ पूजा में भी इस्तेमाल होती है, ये ऐसी राउंड सी होती है, स्टोन ग्राइंडर से कहते हैं, और बीच में ऐसा यहां पर होल होता है और यहाँ पे यहाँ पे वुडन एक हैंडल लगा होता है, लोग इसी हैंडल को पकड़ के गोल घुमाते हैं। I am sure आपने जरूर देखा होगा हैंड फ्लोर ग्राइंडर, और देखा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यस, क्या यस, और अगर नहीं देखा होगा तो कोई बात नहीं, नो लिख दीजिएगा, और मेरे कहने पे एक बार गूगल कर लीजिएगा, क्या इस बार इसकी इमेज देख लीजिएगा, आपको याद आ जाएगा। ये ये हैंड फ्लोर ग्राइंडर है, गांव और घरों में होता है, पूजा के समय इस्तेमाल होता है, ऐसा राउंड सा घुमाया जाता है। तो इसमें जो ये ये जो हैंडल है इसका, इसको हैंडल को, हाँ वैसे आपको ये भी बताना है, यस लिखे हैं तो आप ये बताइए कि आपके घर या गांव में इसको क्या नाम से पुकारा जाता है, क्या चीज, इसको हैंड फ्लोर ग्राइंडर को किस नाम से बुलाते हैं आपके घर या गांव में। लाइव देख रहे हैं तो प्लीज अभी बताइए, और कोई बात नहीं बाद में भी देख रहे होंगे, रिकॉर्डेड देख रहे होंगे तो भी इसका मीनिंग मुझे जरूर बताइएगा। तो ये हैंड फ्लोर ग्राइंडर का जो हैंडल होता है इस सेंटर से मैक्सिमम दूरी पर होता है, ये इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, समझ गए ना। और जितना दूर होता है उतना आसान होता है हैंड ग्राइंडर को रोटेट कर पाना। याद रखिएगा ये स्टोन का बना होता है वीट को ग्राइंड करने में। हाँ घर में जो अनाज होता है उसको ड्राई, उसको ग्राइंड करने, पीसने के काम आता था पहले। आजकल तो हम लोग यूज ही नहीं कर रहे हैं, आजकल सब पिसा पिसाया आ रहा है। क्यों? आजकल आटा फ्लोर जो है बन के आ रहा है ना। और कहां यूज होता है ये टर्निंग इफेक्ट? तो टर्निंग इफेक्ट होता है स्टीयरिंग ऑफ अ व्हील। हाँ पापा की गाड़ी में, कार में इमेजिन करिए, हाँ टर्निंग इफेक्ट। और कहां यूज हो रहा है? अगर आपने स्पैनर और रिंच यूज किया और अगर आपको पास होगा भी आपकी गाड़ी में, हाँ स्पैनर और रिंच होगा, कभी नट खोलने के काम आता है। दिखा देता हूं, कुछ इस तरीके से होता है स्पैनर और रिंच, कुछ इस तरीके से शेप होता है, है ना, लंबा सा ऐसा होता है और आप इसको यूज करते हैं। बड़ा लंबा हैंडल होता है, जितना लंबा हैंडल होगा, यहां नट होता है, यहां पर नट को, ये मैं बना दे रहा हूं नट आपके लिए, नट को पहले यहां फंसा दिया जाता है और फिर स्पैनर से उसको खोलते हैं। हाँ गाड़ी का पंचर वंचर होने समय भी इसका यूज होता है। तो जितना लंबा हैंडल होता है, जितना लंबा हैंडल होता है उतना इजीली क्या होता है, गाड़ी का पहिया खुल जाता है, वो नट खुल जाता है। ट्रकों का तो स्पैनर बहुत लंबा होता है, हाँ कभी ध्यान दीजिएगा। और ट्रक के स्पैनर पे इतने लंबे होता है ये हैंडल, इसका इतना लंबा हैंडल होता है कि इस पे जो खलासी खड़ा हो जाता है।
हाँ, नट बहुत मोटे मोटे ट्रक के टायर के होते हैं, हाँ कभी ध्यान नहीं दिया होगा। चलो, तो ये है आपके लाइफ में इस्तेमाल होने वाला moment of force. आइए एक नया शब्द देखें, कपल। हस्बैंड एंड वाइफ नहीं, कपल। ये क्या है सर? तो कपल क्या है? टू इक्वल, पहली चीज है कि दोनों ही बराबर होने चाहिए, पर अपोजिट और पैरेलल फोर्स होने चाहिए। ध्यान से सुन लीजिएगा, अपोजिट और पैरेलल मतलब एक फोर्स अपवर्ड जा रहा है, देखिए ध्यान से मेरे हाथ को, तो दूसरा फोर्स क्या हो रहा है? डाउनवर्ड आ रहा है, दोनों पैरेलल है, हाँ, इसे कहते हैं कपल। तो अगर कोई फोर्स एक ना हो दो हो, पहली चीज फोर्स कितने होने चाहिए? दो होने चाहिए, दोनों बराबर होने चाहिए। अगर 10 न्यूटन का फोर्स डाउनवर्ड आ रहा है तो 10 न्यूटन का फोर्स अपवर्ड जा रहा है। देखिए मेरे हाथ को, एक्शन को देखिए, समझ गए? तो अपोजिट जा रहे हैं एक दूसरे के और पैरेलल भी है। देखिए दोनों के बीच में डिस्टेंस कम नहीं हो रहा है, सो अपोजिट भी है, पैरेलल भी है, और along the same line of body. एक बॉडी जो फ्री टू टर्न है, जो फ्री टू रोटेट है, तो वो क्या करता है? कपल पैदा करता है। सर कहां होता है कपल? चलिए अभी आपको एक कपल दिखा देते हैं। हाँ, अगर आपने अपने बॉटल का कैप ओपन किया हो तो खुला है, हाँ, एक तरफ आप क्या करते हो, कैप को डाउनवर्ड प्रेस करते हो एक, एक फिंगर से, और दूसरी फिंगर से अपवर्ड प्रेस करते हो। तो एक फिंगर ऊपर की तरफ जा रही है और दूसरी फिंगर क्या करते है, डाउनवर्ड, नतीजा कैप ओपन या क्लोज हो जाता है। तो आपने लगाया कपल। हो हो, कितना आसान था ना कपल। आपने रियल लाइफ में कपल यूज किया हुआ है पर आपने सोचा नहीं था। हाँ, अब आपको हम ले चलते हैं एक एग्जाम्पल से। हाँ, जरा आपको दिखा दें कपल वाले एग्जाम्पल को। चलिए आगे देखते हैं कपल वाले एग्जाम्पल में। अगर, हाँ, एक एग्जाम्पल से मैंने दिखाया कि अगर कोई एक बॉटल है, ठीक है, आपने एक फोर्स लगाया कैप की टॉप पर और कैप को डाउनवर्ड टर्न किया एक तरफ से, और दूसरी तरफ से क्या लगा दिया, फोर्स अपवर्ड लगा दिया। क्या कर दिया, अपवर्ड लगा दिया। ओहो, अपवर्ड लगा दिया, इमेज दिखाना पड़ेगा। एक फोर्स लगाया आपने अपवर्ड। देखिए अब दोनों ही फोर्स क्या है, लेट्स अज्यूम 10 न्यूटन के, ये भी 10 न्यूटन का है, ये भी 10 न्यूटन का है। इन दोनों के बीच में एक स्ट्रेट लाइन है, इसको कहते हैं हम लोग कपल आर्म। क्या कहते हैं इसको? कपल आर्म, ठीक है ना।
कपल आर्म वो स्ट्रेट लाइन है जिसके एंड्स पर एक यहां और एक यहां आप क्या कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। पैरेलल भी है, इक्वल भी है, पर अपोजिट डायरेक्शंस में, ध्यान दीजिएगा। सो इट कॉजेस क्या, रोटेशन। कपल भी क्या करता है, रोटेशनल मोशन कॉज करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको अब कुछ और एग्जाम्पल देते हैं। मोमेंट ऑफ कपल, जैसे मोमेंट ऑफ फोर्स हो सकता है तो वैसे moment of couple is equal. पहली चीज, इसका product of force into displacement equal ही होगा दोनों तरफ का, ठीक है ना, क्योंकि दोनों ही बॉडी क्या होंगी, इक्वल फोर्सेस से बनी है। इसीलिए जैसे कि मेरे एग्जाम्पल में यहां होने जा रहा है, अगर हम इस डिस्टेंस को अज्यूम कर लें कि हमारे पास फोर मीटर है, हाँ, डिस्टेंस बिटवीन ए यहां से लेकर के एफ तक, इस पॉइंट तक, चलो इसका नाम बी दे देते हैं। तो अगर डिस्टेंस मेरा फोर मीटर है और फोर्स है लेट से टेन न्यूटन यहां, टेन न्यूटन यहां, तो अगर आपसे पूछा जाए कपल एक ये जो कि डाउनवर्ड जा रहा है, देखिए ध्यान से ऐसे जा रहा है डाउनवर्ड, हम इसे कहेंगे क्या, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। क्या कहेंगे इसे, क्यों एंटी क्लॉकवाइज क्यों कहेंगे, देखिए घड़ी के नीचे, घड़ी के उल्टा दिशा में मूव कर रहा है, देखिए क्या कहते हैं, तो इसे कहेंगे एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। और यहां पे लगेगा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। हमारा फोर्स है टेन पर डिस्प्लेसमेंट आप लेंगे टू, क्योंकि यहां तक, यहां तक डिस्टेंस होगा टू, फोर है टोटल डिस्टेंस डायमीटर, तो यहां का डिस्टेंस हो जाएगा टू, ये रेडियस तक का ही पार्ट लेंगे। सिमिलरली यहां पर भी क्या आएगा, यहां पर भी फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट लेना है मोमेंट ऑफ कपल के लिए, दैट इज टेन इंटू टू, यहां भी आ जाएगा, सॉरी टेन इंटू टू ट्वेंटी न्यूटन मीटर, ट्वेंटी न्यूटन मीटर। याद रखिएगा जूल वर्ड लिखना अलाउड नहीं है। तो क्या है, क्या साबित करना चाहते हैं कि couple also causes rotational motion, ठीक है। और कपल का यूजेस कहां है, आइए देखिए। आपने अपने घर के इस डोर हैंडल को पक्का यूज किया होगा। आपने क्या किया, हैंडल डाउन किया, देखिए रोटेशनल मोशन हो गया। इधर देखिए टैप को ओपन क्लोज किया होगा पक्का, है ना। ये वाले टैप तो पुराने हो गए हैं, वैसे आजकल नए टाइप के टैप्स आ रहे हैं, बट ये टैप भी मैंने आपको स्कूल्स में जरूर देखे होंगे आपने, क्या कहते हैं, श्योरली देखा होगा। और इसको देखिए आप क्या कर रहे हैं, एक स्क्रू ड्राइवर है, स्क्रू ड्राइवर की मदद से क्या कर रहे हैं आप, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फोर्स लगा करके उसे क्या कर रहे हैं, टर्न कर रहे हैं। देखिए ध्यान से, सो यहां पर आपने लगाया मोमेंट ऑफ फोर्स।
अब अगली हेडिंग है हमारे पास equilibrium. सर ये क्या होता है, equilibrium क्या होता है? देखिए नाम पे आइए, the word equilibrium means at rest. कब? When many forces, when बहुत सारे forces किसी एक बॉडी पे लगाए जा रहे हैं। सोचो, इमेजिन करो कोई एक बॉडी है, इसको यहां से भी पुश किया जा रहा है, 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 बट वो बॉडी क्या कर रही है, अपने स्टेट को मेंटेन रखती है। तो इसका मतलब है बॉडी equilibrium पर है। हाँ हाँ, तुम एक इमेजिन कर लो, तुम खड़े हो, कोई तुम्हें थोड़ा सा थोड़ा सा पीछे से पुश कर रहा है, कोई तुम्हें साइड से पुश कर रहा है, कोई तुम्हें लेफ्ट से पुश कर रहा है, बट सारे forces लगने के बावजूद तुम अपनी पोजीशन पर खड़े हो, उसका मतलब है तुम equilibrium पे हो। तो equilibrium क्या है? इफ सेवरल forces, एक नहीं कई सारे forces एक बॉडी पे एक्ट करते हैं, बट क्या होता है, they do not change the state of rest. ना तो बॉडी रेस्ट का स्टेट चेंज करती है, इसका मतलब रुकी हुई बॉडी है तो रुकी रह जाएगी, और अगर मोशन में बॉडी है, चलती हुई बॉडी है, force लगने के बावजूद भी स्टॉप नहीं करेगी, चलती रहेगी। इसको कहते हैं हम लोग equilibrium. सच में मैं अभी एग्जांपल दूंगा आपको, जो आपको ये प्रूफ हो जाएगा कि कई सारे forces एक बॉडी पे लग रहे हैं। अब आता है equilibrium की कंडीशंस क्या है। अब ये डायनेमिक और स्टैटिक दो तरह के equilibrium पढ़ेंगे, पर कंडीशन दोनों में यही लगने वाली है। पहला, पहला कंडीशन क्या है कि जितने भी force लगा लो, जितनी भी ताकत, जितना भी बल लगा लो हर दिशा से, पर उस सब की वैल्यू क्या आ जाएगी, आपस में जीरो हो जाएगी। एग्जाम्पल के रूप में एक बॉक्स है, ध्यान से देखिएगा, एक बॉक्स है और ए नाम का जो बॉय है, हाँ ए जो है इसको यहां से force लगा रहा है 10 न्यूटन का, ध्यान से देख लीजिएगा। और यहां से बी नाम का जो बॉय है इसे force मार रहा है, लगा रहा है 10 न्यूटन का। कितने का मैंने बताया? 10 न्यूटन का। बताइए बॉडी मूव करेगी कि अपनी पोजीशन पे रह जाएगी? क्या कहते हैं? अगर आप कह रहे हैं कि बॉडी अपनी पोजीशन पे रह जाएगी क्योंकि दोनों इक्वल forces लगा रहे हैं, रिजल्टेंट इसका इफेक्ट क्या आएगा? जीरो। क्या वर्ड आएगा? जीरो, क्योंकि एक अगर लेफ्ट से राइट force लगा रहा है और एक राइट से लेफ्ट लगा रहा है और दोनों इक्वल force हैं, तो इक्वल force है तो वैल्यू क्या आ जाएगी? जीरो हो जाएगी ना, जीरो। तो इसीलिए ये बॉडी equilibrium पे रहेगी। कीवर्ड है कि इनका force का रिजल्ट, इसका आंसर, निष्कर्ष, लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट, या टॉप से बॉटम, बॉटम से टॉप, हर तरफ क्या आना चाहिए? इक्वल आना चाहिए। तो अगर ऐसा हुआ तो बॉडी क्या हो जाएगी? अपनी पोजीशन पे मेंटेन रहेगी। और यहां तो एक और है, the result moment of force. देखिए यहां पे वर्ड है moment of force acting on the body should also be zero.
समझ गए? तो force हो या moment of force हो बॉडी पर, वो जीरो ही रहेगा। आइए कुछ एग्जांपल देखते हैं। तो static equilibrium, a body which remains in a state of rest. Static word rest के लिए है। कीवर्ड क्या है इसका? स्टैटिक का रेस्ट। क्या वर्ड है? रेस्ट। एक टेबल के टॉप पर, यह है टेबल, यहां पर एक नोटबुक रखी है आपकी, चलिए आपकी फिजिक्स की बुक रखी हुई है इसके टॉप पर। तो ये फिजिक्स की बुक अपना वेट लगा रही है टेबल पर। हाँ भाई, ग्रेविटी की वजह से तो बॉडी नीचे दबा रही होगी टेबल को, पर क्या टेबल भी उसके ऊपर force लगा रहा है कि नहीं? जरूर लगा रहा होगा। तो ये दोनों force इक्वल हैं, एक जो weight of the book on the table है और दूसरा जो टेबल है वो भी क्या कर रहा है, एक अपवर्ड force लगा रहा है। ये दोनों इक्वल हैं। नतीजा बुक अपनी पोजीशन पर रेस्ट पे पड़ी हुई है। हम इसे कहते हैं स्टैटिक equilibrium. क्लियर है? आइए स्टैटिक equilibrium का एक अजीब सा, हाँ, हाँ, आपके रियल लाइफ का भी एग्जांपल से समझते हैं। देखिए दो पर्सन है, एक आपको बॉय दिख रहा है, एक गर्ल दिख रहा है, ठीक है ना। दोनों दोनों अपने forces से क्या करना चाहते हैं, दोनों इक्वल वेट के हैं, दोनों का वेट इक्वल है। वेट मतलब force लगा रहे हैं, मतलब मैं force में कह रहा हूं, दोनों का force इक्वल है और दोनों का डिस्टेंस भी इक्वल है। क्या होगा? दोनों क्या रखे रह जाएंगे। सच कह रहा हूं, दोनों बहुत ज्यादा मूव नहीं कर पाएंगे, स्टैटिक equilibrium पे आ जाएंगे। की, की सुना आपने ना, पहला कि इसका जो force होना चाहिए वो नेट force जीरो होना चाहिए। तो जीरो आ रहा है मेरे एग्जांपल में, क्योंकि मैंने कहा लेट से इसके पास है 50 न्यूटन का force, तो मैंने कहा इसके पास भी क्या है, 50 न्यूटन का force है। फिर ये डिस्टेंस मैंने कहा लेट से ये टू टू मीटर अवे है, तो ये भी डिस्टेंस 2 मीटर अवे है। नतीजा क्या हो जाएगा, बॉडी स्टैटिक equilibrium पे आ जाएगी, मूव नहीं करेगी। हाँ, वो मजा नहीं आएगा सीसॉ में। चलो आओ डायनेमिक equilibrium पे आते हैं। तो एक ऐसा equilibrium उस बॉडी में जिस बॉडी में मोशन हो और वो मोशन रुके ना, तो body remains in the motion. Dynamic word का कीवर्ड क्या है? Motion. Clear? A body under the influence of the force remains in the state of motion. समझ गए? Even when the force is applied. ऐसी बॉडी को कहते हैं डायनेमिक equilibrium. सर कहां होता है डायनेमिक equilibrium? डायनेमिक equilibrium आता है जब रेन ड्रॉप्स गिर रही होती है। सर कैसे? आइए, रेन ड्रॉप को गिरने का एग्जांपल से बताते हैं। जब बारिश की बूंदें गिर रही होंगी, इमेजिन करिए ये वाटर ड्रॉप है, तो वाटर का मास इसे नीचे ले जा रहा है, जिसे हम वेट कह रहे हैं, हम ग्रेविटी के वेट की बात कर रहे हैं। बट यहां पर जो मौजूद एयर होगी, क्या यहां पे जो मौजूद एयर होगी, क्या उसे वो रोक नहीं रही होगी? क्या उससे वो स्ट्राइक नहीं कर रहा होगा? पर क्या वो मोशन रुकता है अपना? नहीं। तो इसीलिए ये क्या है, फॉलिंग रेन ड्रॉप एक डायनेमिक equilibrium है। सिमिलरली एक एरोप्लेन एक पर्टिकुलर हाइट पे उड़ रहा है। लेट्स अज्यूम कि एक एरोप्लेन क्या कर रहा है, टेन थाउजेंड फीट की हाइट पे उड़ रहा है, ठीक है। तो उस समय उसके पास क्या है, डायनेमिक equilibrium है, क्योंकि उसका मास तो उसे नीचे लाना चाहता है, उसका वेट ग्रेविटी की तरफ आना चाहता है, बट उसके अंदर जो इंजन है, उसके जो फोर्स पैदा कर रहा है इंजन, वो उसे लिफ्ट दे रहा है, बायोन फोर्स दे रहा है, और उतने ही ताकत से, जितने ही फोर्स से वो नीचे आना चाहता है ग्रेविटी के पास, उतनी ही ताकत से वो उसको अपलिफ्ट कर दे रहा है। और उसका मोशन रुक रहा है क्या? नहीं रुक रहा है, वो उड़ ही उड़ रहा है, मूव ही मूव कर रहा है, फ्लाई फ्लाई कर रहा है, तो वो क्या है, डायनेमिक equilibrium पे है। सिमिलरली आप इस डायग्राम को भी देख सकते हैं। देखिए हमारी सैटेलाइट, हमारा नेचुरल सैटेलाइट हमारा मून है, आप तो जानते ही हैं। हमारा सैटेलाइट हमारे अर्थ के चक्कर काट रहा है, और हम अर्थ वाले क्या कर रहे हैं, तो प्लैनेट्स क्या कर रहे हैं, सन के चक्कर काट रहे हैं। पर क्या इनमें कई सारे फोर्सेस लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं? पुल और पुश ऑफ ग्रेविटी लग रहा है कि नहीं? एकदम लग रहा है, पर उसके बावजूद बॉडी मोशन पे है, प्लैनेट्स और सैटेलाइट्स अपने अपने मोशन पे है। तो आफ्टर ऑल क्या हो रहा है, मोशन मोशन ही रह जा रहा है। After all the influences of the force, force लगने के बावजूद वह मोशन बंद नहीं कर रहा है, इसीलिए इसका नाम है डायनेमिक equilibrium. चलो प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट की बात करें। हम्म, स्कूल के प्रिंसिपल की नहीं, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट। तो प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट कहता है कि sum of anti clockwise moment और क्लॉकवाइज मोमेंट दो होने, दो होने चाहिए। याद रखिएगा, मैंने एक बार पहले भी बताया था, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट की वैल्यू प्लस होती है और क्लॉकवाइज की वैल्यू क्या होती है, माइनस होती है। लेट्स अज्यूम कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख दूं, A C, anti clockwise moment की वैल्यू दी है, मैं अपने मन से लिख रहा हूं, प्लस टेन न्यूटन मीटर, और क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मोमेंट मैंने सी लिख दिया, क्लॉकवाइज मोमेंट की वैल्यू है माइनस टेन न्यूटन मीटर, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए क्लॉकवाइज नेगेटिव में होता है। अब बताइए नेट इफेक्ट क्या आएगा? अगर आप पूछेंगे नेट इफेक्ट जीरो आ रहा है, तो दूसरी लैंग्वेज में यही लिखा है, इफ द एल्जेब्रिक सम, अर्थात इन दोनों को ऐड करें, एंटी क्लॉकवाइज को और क्लॉकवाइज को ऐड करें, तो आपका एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या होगा, जीरो होगा। हाँ भाई, क्योंकि moment of force जीरो हो जाएगा ना। आइए अगला टर्म आ गया है centre of gravity.
अगर हम तुमसे कहें, हाँ मैं तुमसे कहूं कि तुम्हारा जो पेट में नाभि है, नाम सुना है नाभि? हाँ, N A I V E, नेव भी बोलते हैं कई बार, हमारी बॉडी का वो centre of gravity है। अर्थात एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसा पॉइंट है जहां पर उस बॉडी का वेट एग्जिस्ट करता है। इसका मतलब है वहां से अगर उसको सस्पेंड करेंगे तो वो बैलेंस्ड रूप में सस्पेंड हो जाएगा। आओ इसको देखते हैं, ये देखते हैं। अरे थम जा भाई, एक पेन मैंने ऐसे ही गिरा के तोड़ दी थी, गिर गई थी मुझसे, अरे बच गया, कैच हो गया। तो ये क्या है? Body at equilibrium. कब आ रही है? जब उसके centre of gravity पे क्या कर रहे हैं, हम होल्ड कर रहे हैं। Centre of gravity वो पॉइंट है जहां पर entire weight of the body act कर रहा है। कीवर्ड क्या है? वो पॉइंट जहां पूरे बॉडी का वेट क्या कर रहा है, एक्ट कर रहा है। इसका मतलब है यहां पर उसका सारा moment of weight, force बोल दो बात एक ही है क्योंकि वेट ऑफ force का यूनिट न्यूटन ही है, तो सारा moment of force वहां पर क्या होगा, जीरो होगा। जरा इस बॉडी को देखिए, इस बॉडी को देखिए, स्टेबल equilibrium वाली बॉडी है क्योंकि इसका जो फ्लैट एंड है ये नीचे की तरफ। हाँ भाई, तुम अगर दोनों पैर से ऐसे खड़े हो, इमेजिन करो, क्या जैसे मैं खड़ा हूं, जरा मेरे पैरों को तो नहीं दिखा पाऊंगा, कैमरा ऊपर है, हाँ मैं ऐसे खड़ा हूं, हाँ ना, तो अब मुझे गिराना थोड़ा मुश्किल होगा, ठीक है ना, क्योंकि मैंने पैर को ऐसे फैला दिया है, ठीक है, पैर पास में ले आता हूं। अब थोड़ा सा चांस है कि मेरा equilibrium थोड़ा कम हो जाएगा, पर अगर मैं एक पैर पे आ जाऊं, क्या मैं एक पैर पे खड़ा हो जाऊं, मुझे कोई हल्का सा भी पुश करेगा तो मैं गिर जाऊंगा, समझ गए ना। तो बॉडी अगर स्टेबल equilibrium पे है तो centre of gravity क्या होगी, लोवेस्ट होगी और बॉडी स्टेबल रहेगी। पर अगर बॉडी क्या हो, थोड़ा सा टॉर्क कर दिया जाए, बॉडी को मूव कर दिया जाए, पर उसका centre of gravity नीचे है, तो बॉडी वापस अपने पोजीशन पे आ जाएगी। क्या मैंने कहा, centre of gravity near the near the lower end है, नीचे की तरफ है और बिटवीन दी टू एंड्स है, तो वो बॉडी नहीं गिरेगी। पर ये जैसे ही centre of gravity इसके बाहर चला जाएगा तो बॉडी को दिक्कत होगी। जरा इसको देखिए, तो इस दो बॉडी को देखिए, यहां पर जो आप ड्रम देख रहे हैं उसको किस पोजीशन पर रखा गया है देखिए। अब यहां पर इसका टॉर्क एंड वाले पॉइंट पे आ गया है, नतीजा क्या हो जाएगा, ये बॉडी के, हाँ हल्का सा भी आप टच करेंगे तो ये बॉडी गिर जाएगी। ये तो श्योर गिर जाएगी क्योंकि इसका centre of gravity देखिए इसके एंड से बाहर निकल गया, जहां पे इसको सपोर्ट मिलना चाहिए था उसके बाहर निकल। ये तो बॉडी पक्का है गिर जाएगी, ये फॉल कर जाएगी, अनस्टेबल equilibrium पर है, ध्यान दीजिएगा। तो कभी आपने सोचा है कि जो डबल डेकर बसेस चलती हैं उसमें पहले यात्रियों को क्या किया जाता है? कहा जाता है पहले आप लोअर डेक में बैठिए। हाँ, बॉम्बे में चलती है ना डबल डेकर बस, जानते हैं आप? तो पहले लोअर डेक में लोगों को बैठाते हैं, फिर बाद में लोगों को कहते हैं कि अपर डेक में जाइए, ताकि centre of gravity क्या हो जाए, लोअर्ड हो जाए। क्या चीज? लोअर्ड हो जाए, बिटवीन दी फोर व्हील्स हो जाए, ट्रक के जो चारों पहिए उसके बीच में हो जाए, नतीजा बॉडी क्या हो जाएगी, स्टेबल हो जाएगी। जितना centre of gravity लो होगा, कभी आपने सोचा है कि जब आप पहाड़ पे चढ़ते हैं तो ऐसे झुक के चढ़ते हैं? कभी ध्यान दिया ऐसे चढ़ते समय आप आगे का जो वेट है नीचे कर लेते हैं पहाड़ पे चढ़ते समय? क्यों? अपनी बॉडी का centre of gravity आप आगे की तरफ और बिटवीन टू फीट्स लाना चाहते हैं। क्या? Between two feets centre of gravity लाना चाहते हैं। कभी सोचा नहीं था ना ये सब बातें। अब मैं कह रहा हूं तो आप सोचो और रियल लाइफ से अपने आप को कनेक्ट करो, फिजिक्स आपको प्यारी लगने लगेगी, आपको मजा आने लगेगा जब मैं कह रहा हूं। अपने रियल लाइफ से कुछ एग्जाम्पल दो मुझे centre of gravity का। जी, तुम्हारे रियल लाइफ से मुझे एग्जाम्पल चाहिए, किसी और का नहीं चाहिए मुझे। I will be waiting and surely I will be responding to each one of your answers. हाँ, आपको लिखना है अपने रियल लाइफ का कोई ऐसा एग्जाम्पल जिसमें आप centre of gravity के बारे में समझे या यूज किए। चलो, मैं बेसब्री से इंतजार करूंगा तुम सबके, क्योंकि आप मेरे हैं नए सुपरस्टार्स। और याद रखिएगा, कंसेप्ट्स को समझकर अगर आप करेंगे फिजिक्स से प्यार हो जाएगा। और अगर आपका सपना है इंजीनियरिंग जाना है, मेडिकल फील्ड में जाना है, तो फिजिक्स आपका पहला प्यार होना ही चाहिए। हाँ, फिजिक्स आपके मुट्ठी में होने चाहिए, तभी आप कर पाएंगे। चलो, तो centre of gravity किस पे डिपेंड करती है? बॉडी की centre of gravity, हाँ, किस पे डिपेंड करती है? तो पहला है शेप पे डिपेंड करती है। फर्स्ट पॉइंट है डिपेंड्स ऑन शेप। शेप मतलब यहां पर है उसका मास कैसा है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास कैसा है। एक इमेजिनरी एग्जांपल से मैं दे रहा हूं, एकदम सर्कुलर बॉडी है तो उसका centre of gravity की टेंशन नहीं है, एकदम बीचों बीच होगी, जिसे हम ज्योमेट्रिक सेंटर कहते हैं ना। हाँ, एक सर्कुलर बॉडी है तो, पर अगर बॉडी सर्कुलर नहीं है, लेट्स अज्यूम एक बॉडी ओवल शेप्ड है, तो भी क्या करेंगे, दोनों परपेंडिकुलर डिस्टेंस की मदद की मदद से centre of gravity निकाला जा सकता है। और किस पे डिपेंड करता है? तो क्या centre of gravity बॉडी का हमेशा विद इन दी बॉडी ही होता है क्या, कि बॉडी के बाहर भी हो सकता है? जवाब है it usually is within the body but it can lie beyond the body या आउटसाइड द बॉडी। ठीक है, जरूरी नहीं है बॉडी के मटेरियल में पाया जाएगा। एक स्लेज हैमर का centre of gravity देखिए कहां पर है, देख रहे हैं कहां पर है, किस पॉइंट पर है, हैमर के इस पॉइंट पर है। जरा इसको तो देखिए, इस इमेज को देखिए, क्या आपने ये वाली बर्ड देखी है क्या? इसका centre of gravity उसके बीक पर है, ठीक है, सही सुना आप, उसकी चोंच पर है, तभी यहां पर क्या है, होल्ड करने पे वो क्या कर रही है, स्टेबल्ड है। देखिए गिर नहीं रही है, देखिए हाथ से। इस पे आ जाइए, इस वाले खिलौने को तो पक्का आपने देखा होगा, ये वाला खिलौना देखा है ना, जो बॉक्सिंग वाला बच्चे खेलते हैं ऐसे, तो इसमें नीचे सैंड भरी होती है, इस खिलौने में नीचे सैंड भरी होती है, और इस सैंड भरने की वजह से इसका centre of gravity क्या हो जाता है, बहुत लोअर हो जाता है। नतीजा आप इसको अगर पुल और पुश करेंगे तो भी क्या हो जाएगा, थोड़ा झूलने के बाद वापस खड़ा हो जाएगा, क्योंकि centre of gravity is lowered. जितना लोअर होगा उतना बॉडी स्टेबल्ड हो जाएगी। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं कुछ रेगुलर बॉडीज का centre of gravity. Rod का centre of gravity उसके मिड पॉइंट पे होगा, एक सर्कुलर डिस्क का centre of gravity उसके ज्योमेट्रिक सेंटर पे होगा। सिमिलरली एक बॉल का, हाँ भाई एक बॉल का, एक स्पीयर का, देखिए सर्कुलर डिस्क में कॉइन आ सकता है एग्जांपल, पर स्पीयर में एग्जांपल आएगा बॉल, कैनवस की बॉल, फुटबॉल, हाँ तो ये स्पीयर का भी ज्योमेट्रिक सेंटर ही होगा। सिलेंडर का कहां होगा, मिड पॉइंट पे, इस पे। सिलेंडर का कहां होगा, मिड पॉइंट पे। सॉलिड कोन का कहां होगा, एट वन फोर्थ पे। कहां पर, one fourth at the height from the base, base से वन फोर्थ ऊंचाई पर होगा। सिमिलरली हॉलो कोन पे क्या होगा, जहां वन फोर्थ है वहां वन थर्ड हो जाएगा सिमिलरली। और सर्कुलर रिंग में बिटवीन दी, यहां आउटसाइड द रिंग, मैंने कहा था ना centre of gravity outside the body में, आउटसाइड द मटेरियल भी हो सकता है, जैसे कि रिंग में। हाँ हाँ अंगूठी की बात कर रहे हैं, जो हाथों में अंगूठी पहनते हैं, और ये शेप भी अंगूठी है। और ट्रायंगुलर लेमिना में जहां मीडियंस मिल रहे हो, अर्थात इंटरसेक्शन ऑफ जहां मीडियंस होता है उस पॉइंट को कहते हैं सेंट्रोइड्स। मीडियन मिड पॉइंट्स होते हैं बेसिकली, ठीक है। और पैरेललोग्राम में कहां मिलेगा, जहां डायगोनल्स मिल रहे हैं। एक बात ध्यान देना है कि centre of gravity को हम फाइंड भी कर सकते हैं। अगर किसी बॉडी को सस्पेंड करेंगे तो centre of gravity उसका पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के नीचे होगा। फिर से centre of gravity will be below the point of suspension. आइए यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं। तो ये वर्ड आता है सर, यूनिफॉर्म मोशन क्या मतलब क्या है? आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। एक बॉडी है, चलो एक बॉडी है, ठीक है, वो पॉइंट ए से चलती है पॉइंट बी तक, यहां पे उसका डिस्टेंस है 100 मीटर और लेट्स अज्यूम टाइम है 10 सेकेंड्स। खत्म।
दोबारा ये बॉडी क्या करती है, बी से डी तक चले जाती, सिर्फ सी तक चली जाती है। इस बार भी डिस्टेंस है 100 मीटर और टाइम जो है 10 सेकंड ही ले रही है। क्या ऐसा आगे भी हो रहा है? हाँ, सी से डी भी बॉडी क्या कर रही है, डिस्टेंस है 100 मीटर और टाइम टेकिंग कर रही है 10 सेकंड। तो बॉडी इक्वल डिस्टेंस, क्या कीवर्ड है, इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, पहला शर्त है। और दूसरा क्या है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम ले रही है। ऐसी बॉडी को हम कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन। क्या? यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? यूनिफॉर्म, ठीक है। यूनिफॉर्म में इक्वल डिस्टेंस होता है, इक्वल टाइम इंटरवल होता है। पर हमें करना है यूनिफॉर्म सर्कुलर। ध्यान से देखिए अब तो इसका मतलब है कि एक बॉडी एक सर्कुलर फील्ड में ट्रेवल कर रही है। ध्यान दिया आपने? इस बार, इस बार इसका distance again let's assume, let's assume इसका डिस्टेंस भी इक्वल है, हाँ इसका डिस्टेंस भी इक्वल है और इसमें टाइम भी क्या कर रही है, वो इक्वल ले रही है। फिर से देखिए, फिर से देखिए, ध्यान से देखिए, डिस्टेंस मैं कह रहा हूं इक्वल है और टाइम भी इक्वल ले रही है। सो ए से बी, बी से सी, अब इसे कहेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। क्या कीवर्ड है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, क्योंकि बॉडी क्या कर रही है, एक कंप्लीट सर्कल बना रही है, राउंड ले रही है। क्लियर है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यूनिफॉर्म क्यों कह रहे हैं अब? आइए आगे बढ़ते हैं, एक एग्जांपल से समझते हैं। ये रहे एक बॉडी जिसका अलग-अलग बॉडी पॉइंट्स में बॉडी दिखाई दे रही है आगे आपको। Point A B C D, ठीक है। अब point A B C D क्या पॉइंट बता रहा है कि कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट अगर कोई बॉडी सर्कुलर मोशन पे है तो वो टेंजेंट से, क्या कीवर्ड है, tangent, T A N G E N T, tangent वो पॉइंट होता है जो सेंटर से अर्थात रेडियस से परपेंडिकुलर होता है। क्या चीज? रेडियस से परपेंडिकुलर होता है। ये रेडियस है, This point will always be perpendicular, ठीक है ना। तो कोई भी पॉइंट होगा, जैसे पॉइंट ए आप देखेंगे, ठीक है ना, point B, point C, point D, इन सब पर इसकी जो पॉइंट है, डायरेक्शंस हैं, वो भली डायरेक्शंस तो चेंज हो रहे हैं, डायरेक्शंस तो चेंज हो रहे हैं, मतलब इसकी वेलोसिटी तो चेंज होती जाएगी। ध्यान से सुनिएगा, मैंने स्पीड बोला नहीं है, वेलोसिटी, इसकी वेलोसिटी चेंज होती जाएगी क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है, ठीक है। So velocity is changing, variable, ठीक है, इसीलिए इसको कहते हैं क्या, एसिलरेटेड मोशन। क्या, एसिलरेटेड मोशन। अब डिफरेंस बिटवीन यूनिफॉर्म लीनियर, मतलब बॉडी एक स्ट्रेट लाइन में चल रही थी जैसे मैंने एग्जांपल में दिखाया, और दूसरा दिखाया यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में। जब बॉडी यूनिफॉर्म लीनियर में मोशन में होती है, लीनियर मतलब होता है स्ट्रेट लाइन में चल रही है, किस पे, स्ट्रेट लाइन में चल रही है, तो उसका एसिलरेशन क्या हो जाता है, जीरो। क्या, एसिलरेशन जीरो हो जाता है, जबकि उसकी स्पीड और वेलोसिटी क्या होती है, कांस्टेंट रहती है। ध्यान से सुनिएगा। और uniform linear motion is an unaccelerated motion, क्योंकि एसिलरेशन जीरो है। सर ऐसा क्यों सर, एसिलरेशन जीरो क्यों? क्योंकि एसिलरेशन का फॉर्मूला होता है चेंज इन वेलोसिटी। तो हम बार बार कह रहे हैं कि वेलोसिटी, सॉरी वीई, हम कह रहे हैं बार बार वेलोसिटी सेम रहेगी, सेम रहेगी अपॉन चेंज इन टाइम। तो जब हम बार बार कह रहे हैं कि वेलोसिटी ही चेंज नहीं होगी तो वेलोसिटी जीरो आ जाएगी ना, तो बॉडी क्या हो जाएगी, हाँ एसिलरेशन जीरो हो जाएगा, ए विल बी जीरो। समझ गए? और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में क्या हो जाएगा, वेलोसिटी चेंज होती रहेगी। ध्यान दीजिएगा, स्पीड चेंज नहीं होगी, वेलोसिटी चेंज होगी। क्लियर है? आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। इस इमेज को देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि सेंट्रीपेटल फोर्स क्या होता है। वो सारे forces from outward to the centre is called as a centripetal force. वो सारा फोर्स जो बाहर से एक सर्कुलर बॉडी में अंदर की तरफ आ रहा है, इसे कहते हैं क्या, सेंट्रीपेटल फोर्स। ठीक है, आओ डेफिनेशन से समझें। सेंट्रीपेटल फोर्स क्या है? Centripetal force is the force acting on a body moving in a circular path. पहला शर्त क्या है कि central portal, centripetal force linear motion में पॉसिबल नहीं है। किसमें? लीनियर मोशन में पॉसिबल नहीं है। जब भी होगा तो सर्कुलर मोशन में पॉसिबल है। सर्कुलर मोशन है बॉडी और उसका डायरेक्शन टुवर्ड द सेंटर है। कीवर्ड क्या है? कीवर्ड क्या है? Toward the centre, centripetal centre. इसको पहचानो, ये इस पॉइंट को कह रहे हैं सेंटर। तो देख रहे हैं सारा फोर्स कहां से आ रहा है, बाहर से, मतलब पेरीफेरी से सेंटर की तरफ आ रहा है, इसीलिए क्या कह रहे हैं, सेंट्रीपेटल फोर्स। चलो थोड़ा ध्यान और देना है कि जो डायरेक्शन ऑफ फोर्स है और एसिलरेशन है, ये हर पॉइंट पे चेंज होता है। किसी भी सर्कुलर बॉडी पे ऐसा फोर्स और डायरेक्शन चेंज होता रहता है, क्योंकि मैंने ही बताया स्पीड कांस्टेंट रहती है, स्पीड कांस्टेंट रहती है, वेलोसिटी नहीं, वेलोसिटी चेंज होती रहती है। ठीक है, वेलोसिटी क्यों कर रही है, डायरेक्शन डिपेंड करती है। So for a moving body, अगर एक बॉडी क्या कर रही है, सर्कुलर पाथ पे है, a force is needed which act as a centripetal force. अगर आप चाहते हैं बॉडी मूव करे तो उसे सेंट्रीपेटल फोर्स की जरूरत पड़ती है। आइए कुछ और एग्जांपल देते हैं। एग्जांपल है प्लैनेट्स, जब सन का चक्कर काट रहे हैं तो आपने देखा है कि प्लैनेट्स सन के एक इलेप्टिकल पाथ में जाते हैं, क्योंकि सन भी उन्हें अपने ग्रेविटेशनल फोर्स से अट्रैक्ट कर रहा होता है और अर्थ या प्लैनेट भी अपना ग्रेविटेशनल फोर्स शो करते हैं। बट स्टिल क्या करता है वो सेंट्रीपेटल फोर्स कहां से उन्हें मिल रहा है कि वो सन का ही चक्कर काटे। प्लैनेट्स क्यों नहीं, हमारा अर्थ क्यों नहीं मून के चक्कर काट रहा है, या किसी मार्स के पास क्यों नहीं चला जाता है? अर्थ घूमते घूमते मार्स का चक्कर काटने चले जाए, जुपिटर का चक्कर काटने चले जाए। इमेजिन करो कभी हमारा अर्थ ऐसा करे तो करेगा ही नहीं, क्योंकि सेंट्रीपेटल फोर्स है, सेंटर ओरिएंटेड फोर्स। क्या? सेंटर ओरिएंटेड फोर्स, सेंटर की तरफ आ रहे हैं सब लोग, समझ गए? दूसरा एग्जांपल है मून वाला भी सिमिलर। आते हैं अगला फोर्स आते हैं, ये है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब ये क्या है? ये फोर्स एक्चुअली में होता ही नहीं है, सच कह रहा हूं मैं, पर क्योंकि ये फोर्स नहीं होगा तो कह सकते हैं कि लॉ, न्यूटन्स थर्ड लॉ काम नहीं कर पाएगा, जो ये कहता है every action has equal and opposite reaction. नहीं, आइए मैं समझाता हूं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है क्या पहले। तो एक ऐसा फोर्स जो कि माना जाता है, ध्यान दीजिएगा, अज्यूम्ड है टू बी एक्टिंग, देखिए to be acting on a direction away from the centre. Keyword क्या है? कीवर्ड क्या है? Away from the centre. Centre से वो बाहर की तरफ निकलता है, ठीक है, और इसे कहते हैं हम सेंट्रीफ्यूगल। इसकी वैल्यू कितने, किसके बराबर होती है? इसकी वैल्यू सेंट्रीपेटल के इक्वल होती है, ध्यान दीजिएगा। तो जितना सेंट्रीपेटल फोर्स है उतना ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। एक एग्जांपल देता हूं कि आपने क्या किया, हाँ तुमने क्या किया, लंगड़ बनाया। You know what a langad is? Langad is, आपने एक थ्रेड लिया, थ्रेड के एंड में एक ईटा बांध दिया। क्या बांध दिया यहां पर? एक छोटा सा स्टोन बांध दिया इस मंझे में। हाँ हाँ, जो मंझा होता है, पतंग उड़ाने वाला मंझा होता है, डोर होती है ना, इस डोर पे, थ्रेड पे तुमने स्टोन बांध दिया और स्टोन को घुमाए जा रहे हो।
किया है कभी ऐसा? हाँ, हाँ, बहुत संभल के करना। तो वो स्टोन डिस्टेंडेड रहता है, दूर रहता है। जितना आप ऐसे घुमाते रहते हो उतना स्टोन आपसे दूर रहता है। अगर आपने घुमाना धीरे कर दिया तो क्या होगा, धीरे धीरे स्टोन आकर के ठप तुम्ही को लगेगा। कभी क्या है क्या ऐसा? <laughs> मैं श्योर हूं ऐसा नहीं किया होगा, पर हां अगर आप स्टोन को चलाते चलाते ऐसे छोड़ देंगे तो वो एकदम टेंजेंटियल फोर्स की तरह निकलेगा, सामने जाएगा, हाँ टेंजेंट में जाएगा एकदम। तो ये दो फोर्स काम कर रही है, एक जो स्टोन को आपकी बॉडी से दूर ले जा रही है, तो सेंटर से आउटवर्ड फोर्स, क्या नाम बताया था, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और एक फोर्स वो है जो स्टोन को होल्ड किया हुआ है ताकि स्टोन छूट के चला ना जाए, हाँ ये है सेंट्रीपेटल फोर्स, वो फोर्स टुवर्ड द सेंटर है। समझ गए, दो फोर्सेस काम कर रहे हैं। तो ये एक अनरियल फोर्स है, ये एक फिक्टिशियस फोर्स है, असली में ये फोर्स नहीं होता है। क्या मैंने कहा, ये फोर्स फर्जी फोर्स है, फिक्टिशियस फोर्स है। सिर्फ अज्यूम करना पड़ता है ऑब्जर्वर को कि ये एक्ट कर रहा है कहां पर, अवे फ्रॉम द सेंटर। आइए एग्जांपल मैंने बताया, ये मैरी गो राउंड पे आप अगर झूले में झूले होंगे तो आपको बड़ा मजा आया होगा। हाँ, मैरी गो राउंड में आप देखेंगे कि आप सर्कस, सॉरी, जब मेले वेले लगते हैं तो एक झूला होता है ना जिसमें घोड़े बने होते हैं, आप लोग बैठ सकते हैं घोड़े पे, मैरी गो राउंड होता है वो। चलो, this brings to the end of the, हाँ इस झूले में झूलने के साथ आपने पूरा चैप्टर मेरे साथ फिनिश कर दिया है। और एक यकीन के साथ कह सकता हूं कि अगर आप यस मेरे सच्चे सुपरस्टार हैं तो प्लीज सेल्फ नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए। हाँ, नोट्स के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूं। हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूं जिसमें आपको हमारा ऐप sir tarun rupani मिल जाएगा, जहां ढेर सारे फ्री कंटेंट है। प्लीज फ्री कंटेंट मैं कह रहा हूं, स्टडी मटेरियल कह रहा हूं, उसको ध्यान दीजिए। वहां आपको खूब सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है, ढेर सारी, हाँ ढेर सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है जिसका आप यूज कर सकते हैं एब्सोल्युटली फ्री। और हाँ, ये सब पेड कंटेंट्स हैं, मैं आपके लिए, मेरे सच्चे सुपरस्टार्स के लिए ये कंटेंट डाल रहा हूं ताकि आपको अब से यस 24 बैच की वेट नहीं करना है। अगर आप वेट करने की सोच रहे हैं तो you are going to be late. मैं बता दूं कि 24 मार्च यूं आ जाएगा, आप सोचते रह जाओगे, क्योंकि ये लाइफ का आपके गोल्डन पीरियड है। हाँ, तुम्हारे जीवन का ये गोल्डन पीरियड है जो अब शुरू हो चुका है, और इस गोल्डन पीरियड को अब तुम्हें डिसाइड करना है कि आप कैसे जीना चाहते हैं। अगर इसको सच में गोल्ड बनाना चाहते हैं तो अपने नंबरों से, अपने अपने एबिलिटीज से, अपने कंसेप्ट के पावर से, अपनी अंडरस्टैंडिंग से इसको आप बेस्ट बना दीजिए, और वरना तो जैसे सारी दुनिया कर रही है वैसे आप भी कर सकते हैं। चलिए, thank you and love you, and please start preparing and please share with your friends and classmates जो आपकी तरह ही राइजिंग स्टार से, हाँ राइजिंग स्टार जो नाइन्थ के बैच हैं, आपके जूनियर्स का बैच है, अगर आप भी राइजिंग स्टार से सुपरस्टार बने हैं तो a big like and a big love for you all. चलिए मिलके करते हैं इस जर्नी को, 24 जर्नी को एक सुपर स्टार्ट के साथ। मिलते हैं अगले लेसन में। Bye, take care.